नमस्कार आप देख रहे हैं टाइम्स नियूज और मैं हूँ आपके साथ चबी आए नजर डालते हैं कुछ खास ख़बरों पर इंदोर के शिप्राथाना पुलिस ने धाई महीने पुरानी हत्या का खुलासा करती दो आरोपियों को गृफतार किया है आरोपियों में एक युबती भी शामिल है दरसवर शिप्रा थाने पर 26 अपरेल को एक शिकायत दर्ज की गई थी जिसमें एक पिता ने अपनी बेटी सयद सहरा के गायब होने की बात कही थी सयद इंदोर के निजी कॉलेज में भी फार्मा फस्टियर में पढ़ाई कर रही है थी पुलिस ने जब अपनी जाच शुर की तो सहरा के दोस्तों से पूश्टाच में पता चला कि सहरा वीकॉम के एक स्टूडन गौरव के साथ गारी पर जाती हुई देखी गई थी जिसके बाद पुलिस ने गौरव को गृफ्तार किया और से पूश्टाच की तो सने अपना परात कबूल किया गौरव सहरा के साथ रहती हुँ भी इसनिंधा काम नाम की एक अन्य स्टूडन से भी रिलिशन्शिप में था सहरा के साथ लगातार होड़े विवाद के बाद गौरव में अपनी दोस्त इसनिंधा के साथ मिलकर उसे मारने की योजना मनाई योचना कि नुसर गौरब सहरा को कार में लेकर गुमने निकला और सुनसा निलाकी पर ले जाकर अपने दोस्त सुनिंदा के साथ मिलकर शहर की हत्या कर दोनों आरूपी ने शब को जाड़ियों में फेक दिया वापस शहर में आकर रहने लगे पोलिस ने आरूपी गौरब को पकड़ने के बाद मनुविग्यानिक तरीकी से पूश्टाच की जिससे की पूरे मामले का खुलासा हो गया गुमशुदा के हट्टार मामने सामने आरे तो क्या जाने को एक बहुत ही घंबीर मैटर सामने आया है गुमशुदगी शिप्राथाने में दर्च थी 26 एपरिल से और वो लड़की 25 एपरिल को एक गौरफ नाम के व्यप्ती से के साथ गई थी पुलिस ने इसमें काफी घंबीरता से काफी जगा उसकी तलाशी भी की मुंबाई नासिक गोवा सब जगा पुलिस उसको ढूनती रही और गौरफ से भी लगातार पूच्टाश करती रही पर लगातार गुम्राख करता रहा गौरफ और इसको अब दुबारा नासिक से पुलिस जब लेकर आई यह वहां पे वेटर का काम कर रहा था सब इसके फोन नंबर्स वगईरा भी सब सुच्डॉफ थे काफी इसमें मेहनत करके पुलिस उसको नासिक से लेकर आई और बहुत ही अच्छे तरीके से इससे पूच्टाश की तो यह सामने आया कि उसमें अपनी एक फ्रेंड के साथ मिलके सारा की हत्या कर दी थी और उसको जंगलों में फ्रेंड दिया था इसमें जो मुख्य रूप से कारण अभी सामने आया है वो यह है कि जो आरूपी है मेन गौरव वो सारा को पसंद करता था और सारा अपनी गर्फेंड बनाना चाहता था परन्तु सारा उसको हां नहीं करती थी और सारा का किसी और के साथ रिलेशन था इसी के कारण उसने अ आप समान प्यविया